स्टूडेंट्स, जय Shri Krishna. Myself doctor dramitgupta। आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि नीट एंड जे डबल ई में जब लास्ट के डेज़ में हम लोग रिवीजन कैसे करें और रिवीजन की हमारी बेस्ट स्ट्रेटजी क्या हो, जिससे कि हम लोगों को वो सारे बेनिफिट्स मिले जो एक बेस्ट रिवीजन में मिलते हैं। क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं एक बेस्ट रिवीजन में कि हमको जो चीज़ें आती हैं वो सारी की सारी चीज़ों का एक बार देखने को मिल जाए। दूसरा, जहाँ जहाँ हमारी वीकनेस है वो सारी की सारी वीकनेस वाली जगहों पे हम अपने कंसेप्ट को रिवाइज कर सकें। एंड तीसरा कि ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कम टाइम में हो सके। मैं जो आपको बताऊंगा अभी तरीका, उस तरीके को और आप ठीक से अप्लाई करेंगे तो आप डेफिनेटली मान के चलिएगा कि आपको सारी की सारी वो चीज़ें देखने को मिल जाएंगी जिन सा, जो चीज़ें आपको आती हैं। और जहाँ जहाँ आपकी कमियाँ हैं, जहाँ जहाँ आपकी वीकनेस है, उन टॉपिक से कंसेप्ट को आप रिवाइज भी कर पाएंगे। एंड सबसे बड़ा बेनिफिट इसमें एक ये होगा कि आप डेली होल सिलेबस को रिवाइज कर पाएंगे। यस, डेली होल सिलेबस को रिवाइज कर पाएंगे। एंड एक और बेनिफिट इसमें होगा कि आपके पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बहुत सारे आ जाएंगे। आज बताता हूँ मैं आपको कैसे आपको करना है रिवीजन, इसलिए बहुत ध्यान से मेरी सारी बातों को सुनिएगा और उनको प्लीज़ अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के पास अब नीट एंड जे डबल ई के एग्जाम में ज़्यादा दिन नहीं बचे हुए हैं। देखिए, हम लोग मान के चलते हैं कि नीट एंड जे डबल ई के एग्जाम में जस्ट एग्जाम्पल हमारे पास टेन डेज़ बचे हुए हैं और आप लोग अपना अपना कैलकुलेट कर लीजिएगा कि किसके एग्जाम में कितना टाइम बचा हुआ है। तो अगर टेन डेज़ बचे हुए हैं तो हम टेन डेज़ की हमें एक ऐसी स्ट्रेटजी बनानी है कि हमको हर दिन, ये जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, इस तरीके में डेली हमको चार से पाँच घंटे अपन को इसमें स्पेंड करना है और उससे हमको ये सारे के सारे बेनिफिट मिलेंगे और हमारा whole syllabus per day revise होगा। उसके लिए सबसे पहले आपको एक ऑनलाइन ऐप चूज़ करना पड़ेगा। तो ऑनलाइन बहुत सारे ऐसे ऐप हैं, बट उन सब में सबसे बेस्ट ऐप जो है वो है एन टी ए ऐप है। मैं एन टी ए ऐप में आपको पेपर देना नहीं सिखा रहा हूँ, मैं आपको रिवीजन करना सिखा रहा हूँ, तो ध्यान से आप समझिएगा कैसे करना है। तो एन टी ए ऐप मेरी नज़र में सबसे बेस्ट है, क्योंकि उससे आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट ये होगा कि आपको बहुत ही ज़्यादा रिलायबल क्वेश्चंस से आपका इंटरेक्शन होगा एंड एन टी ए ही नीट का पेपर, जे डबल ई का पेपर बनाएगा, ना कि आपका कोई भी इंस्टीट्यूट। ओके, तो वो एक एक्स्ट्रा बेनिफिट है। बाकी हम लोग देखते हैं कि कैसे हम लोगों को ये रिवीजन करना है। तो देखिए क्या करना है हम लोगों को, डेली आप लोगों को एन टी ए में एक फिक्स कर देना है कि एन, अ, मान लीजिए कि मैं थर्टी वन नंबर से फोर्टी नंबर तक के क्वेश्चन पेपर्स पे अपन लोग अपना जो प्रोजेक्ट है रिवीजन का उसको प्लान कर रहे हैं। आप कहीं पे भी कर सकते हैं किसी भी नंबर के टेस्ट पे, क्योंकि एन टी ए ऐप में काफ़ी ज़्यादा टेस्ट है तो आपके पास टेस्ट की कमी नहीं पड़ेगी। बट आपको एक फिक्स करना है कि इस नंबर से इस नंबर तक बीच, के बीच में मेरा रिवीजन का जो प्लान है वो रहेगा।
तो मान लीजिए कि मैंने थर्टी वन नंबर का पेपर हमारे फर्स्ट डे जहाँ से हमारा प्लान स्टार्ट है, उस दिन में मैंने टाइम फिक्स कर लिया कि मैं डेली में एक बजे से पाँच बजे तक, या फिर आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा जो भी आपका टाइम शेड्यूल हो। बाकी मेरे हिसाब से एक से पाँच का टाइम बेस्ट है और सुबह नौ बजे से एक बजे के बीच का टाइम भी बेस्ट है। कोई एक आप टाइम पीरियड आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो डेली क्या करना है मुझे कि उसमें तीन घंटे तक एक पेपर ओपन रहता है, तो तीन घंटे में मुझे सिर्फ दो ही सब्जेक्ट अटेम्प्ट करने हैं, फिजिक्स और केमिस्ट्री। बट अटेम्प्ट करते टाइम मुझे टाइम नहीं देखना है। जो रिवीजन की मैं आपको स्ट्रेटजी बता रहा हूँ उसमें उसके लिए बता रहा हूँ क्या करना है कि आपको अटेम्प्ट करते टाइम टाइम नहीं देखना है। आपको क्या करना है, आपका जब रिवीजन का टाइम है सुबह नौ बजे से, आपने उसको क्लिक किया, पेपर को स्टार्ट कर दिया, तो आपको सिर्फ फिजिक्स और केमिस्ट्री क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, एग्जाम नहीं देना है। आपको एग्जाम नहीं देना है। और अटेम्प्ट करते करते क्या करना है आपको कि मान लीजिए शुरू के दो क्वेश्चन आपसे हुए, फिर तीसरा क्वेश्चन नहीं हुआ, तो उस तीसरे क्वेश्चन को पहले आपको करने की कोशिश करना है और उसके बाद आपको अपने नोट्स खोलना है। उसी टाइम नोट्स खोलना है और नोट्स में उस कंसेप्ट को रिवाइज करना है, कंसेप्ट को रिवाइज करना है और फिर उसको वहीं पर अटेम्प्ट करने की कोशिश करना है। साथ में साथ में रफ वर्क आप रफ कॉपी रखेंगे तो उस पर आप सॉल्व करते जाइए, ठीक है ना। फिर ऐसे आपको आगे बढ़ना हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो आगे बढ़ते जाना है, ठीक है ना। ऐसे आपको लगभग डेढ़ घंटे में फिजिक्स करनी है और लगभग डेढ़ घंटे में केमिस्ट्री। मैं ये कहूँगा केमिस्ट्री में कम टाइम मत दीजिएगा, क्योंकि स्कोरिंग आपके लिए वही होगा आखिरकार लास्ट में, जनरली देख लीजिएगा आप। तो क्या करना है आपको, इस तरीके से डेढ़ डेढ़ घंटे आपको फिजिक्स केमिस्ट्री को देना है। तीन घंटे में वो ऑटो सबमिट हो जाता है। ऑटो सबमिट होने में होने के बाद आप क्या कीजिए, उस पेपर का पूरा का पूरा एनालाइज कीजिए। मैथ और बायो का नहीं करना है आपको, मैथ बायो के लिए बताऊंगा क्या करना है। उसका पूरा पूरा आप एनालाइज कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा आपको आधा घंटा लगेगा अगर आपने उसको धीमे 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 करा, आधा से एक घंटा लगेगा आपका। तो इसमें क्या होगा, आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि जो चीज़ें आपको आ रही थी, जो चीज़ें आपको आ रही थी, सुनना ध्यान से, वो तो आपने क्वेश्चंस को कर ही दिया और वो आपके सही हो गए। बट जो नहीं आ रही थी तो उनका कंसेप्ट रिवाइज आपने उसी टाइम पे कर लिया, उसी टाइम पे कर लिया और फिर आपने कंसेप्ट को देख के जब क्वेश्चन को किया तो वो यहाँ तक है वो सही हुआ होगा, और सही नहीं हुआ होगा तो आप एनालाइज में उसका आप सॉल्यूशन देख सकते हैं, ठीक है ना। तो सॉल्यूशन आप देख लेंगे तो वो कंसेप्ट आपका वहीं के वहीं लॉक हो जाएगा और सारे के सारे ऐसे क्वेश्चन जो आपने गलत किए थे या फिर आपने टॉपिक पढ़ा था बट वो अटेम्प्ट नहीं कर पाए, तो उन क्वेश्चंस को आप अपने नोट्स में जरूर नोट कर लीजिए उसी टाइम पे। इस तरीके से क्या होगा, डेली जब आप ये प्रैक्टिस करेंगे तो आप डेली पूरी फिजिक्स केमिस्ट्री की रिवीजन कर लेंगे, डेली सारे के सारे टॉपिक्स आपके दिमाग के सामने से गुजरेंगे और डेली हर टॉपिक में से कुछ क्वेश्चंस ऐसे फंसेंगे जो कंसेप्ट आपके अभी भी वीक हैं, वो कंसेप्ट्स को आप उसी टाइम पे देखते जाएंगे। तो होगा उससे ये कि धीमे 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 जब आप 10 पेपर दे देंगे, 12 पेपर दे देंगे, तो आपके अधिकतर जो वीक पॉइंट है वो अच्छे से पूरे हो जाएंगे। इससे बेनिफिट क्या होता है कि जब हम लोग नॉर्मल पेपर देते हैं एन टी ऐप में तीन घंटे का, तो वो अगर आपको दें तो आप कभी कभार वो भी दे सकते हैं एग्जाम की तरह, पर जब अपन ऐसे देंगे रिवीजन की टाइप से तो बेनिफिट क्या होगा, तो बेनिफिट ये होगा कि हम इसमें जब क्वेश्चन नहीं आता है तो टाइम दे पा के कंसेप्ट को तुरंत सीख लेते हैं। जबकि हम एग्जाम की तरह उसको देते हैं तो सिर्फ हम जल्दबाजी में देखे उसी टाइम आगे बढ़ जाते हैं और फिर उसका रिवीजन उतने अच्छे से नहीं कर पाते। तो रिवीजन करने के लिए आपको टाइम नहीं देखना है, सिर्फ फिजिक्स केमिस्ट्री को थ्री आवर्स में आपको अटैम्प्ट करना है। अब बायो और मैथ के लिए आपको क्या करना है, बायो मैथ के लिए आप कोई दूसरा एंटी पेपर खोलिए। अगर मान लीजिए थर्टी वन से फोर्टी तक आपने फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए सिलेक्ट किया है तो फोर्टी वन से फिफ्टी के लिए बायो और मैथ के लिए सिलेक्ट कर लीजिए। और यही काम आप बायो और मैथ में भी आप दो दो घंटे दीजिए। बायो में यस दो घंटे देना है, मैथ में भी दो घंटे देना है। दोनों के अलग अलग रीज़न है कि इनमें दो दो घंटे क्यों देना है, उसको मैं एक्सप्लेन इसमें नहीं करूँगा। हम लोग एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं, हम लोग एग्ज़ाम नहीं दे रहे, रिवीजन कर रहे हैं। तो क्वेश्चन करके हमको उसका आंसर देखना है, सॉल्यूशन देखना है। बायो में आपने दिया, चार ऑप्शन देखे, चारों एग्जाम्पल थे, तो एनसीईआरटी खोल के देखो और कौन कौन से एग्जाम्पल है उससे रिलेटेड। एनटी ऐप में कोई नया एग्जाम्पल निकला है उसको वहीं पे एनसीईआरटी में नोट कर दो। ऐसे ही मैथ के बेनिफिट है, दो दो घंटे में आपको देने हैं। इसमें ये मत सोचिएगा सर हमारी हैबिट बिगड़ जाएगी, हमें तो एक घंटे में या कम टाइम में अटैम्प्ट करने की आदत डाल, अटैम्प्ट नहीं कर रहे हैं हम लोग, एग्जाम नहीं दे रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं। आप देखिएगा, आप इस स्ट्रेटजी को अपनाइए, एनटी ऐप से आप रिवीजन करना स्टार्ट कीजिए। डेली आप एक पेपर फिक्स कर लीजिए फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए और एक पेपर बायो या मैथ के लिए। इस तरीके से आप कीजिए और बाद में उनका सॉल्यूशन जब आप उसको एनालाइज करेंगे तो उतना टाइम नहीं लगेगा फिर, क्योंकि अपन ने एग्जाम ही उस तरीके से दिया है। बेटा आपको ये तरीका अपनाना है, इसमें चार से पाँच घंटे लगेंगे डेली, लेकिन मैं आपको यकीन के साथ बता रहा हूँ कि इससे आपका पूरा का पूरा होल सिलेबस कई बार रिवाइज हो जाएगा, आपके वीक पॉइंट्स आपको पता चल जाएंगे और सबसे बड़ी चीज़ आपके दिमाग में काफ़ी हद तक टॉपिक वाइज ब्रेन मैपिंग हो जाएगी। ब्रेन मैपिंग अगर एक बार हो गई तो आपको कंसेप्ट याद रहेंगे। ब्रेन मैपिंग को और कैसे स्ट्रॉन्ग करें उसके लिए मैं जल्द से जल्द एक वीडियो और बनाऊंगा। ओके, इस चीज़ को आप लोग ज़रूर फॉलो करना। लास्ट के दिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और एन टी ऐप बहुत ही बेस्ट ऐप है इस काम के लिए, पर जैसे मैंने बताया है वैसे आपको यूज़ करना है। Okay students.